नमस्कार, स्वागत है आपका India News पर और मैं हूं आपके साथ स्वाति सिंह। आज सता रहा मौत का डर। दो भाई जो एक साथ अपराध की दुनिया के सौदागर बने, आज दोनों को मौत का डर क्यों सता रहा? दोनों को काफी वक्त पहले सजा हुई थी और अलग-अलग jail में कैद रखा गया। एक माफिया अतीक अहमद साबरमती jail में, दूसरा अतीक का भाई और पूर्व विधायक अशरफ बरेली में कैद। दोनों लंबे वक्त से jail में हैं, लेकिन प्रयागराज में हुई उमेश पाल हत्याकांड के बाद एक बार फिर दोनों सुर्खियों में आ गए और ऐसे आए कि हर चैनल, हर अखबार पर दोनों छा गए। UP Police दोनों को आज प्रयागराज jail में लाने की तैयारी कर रही है। माफिया अतीक अहमद को कड़ी सुरक्षा के बीच सड़क के रास्ते से साबरमती jail से प्रयागराज लाया जा रहा है, तो वहीं अतीक के भाई और पूर्व विधायक अशरफ को भी प्रयागराज लाया जाएगा। जी हां, अशरफ बरेली जेल में कैद है। उसे Encounter का डर सता रहा है कि उसने जान का खतरा बताते हुए वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए कोर्ट में पेशी के लिए याचिका तक दाखिल कर दी थी, लेकिन अदालत ने इसे मंजूरी नहीं दी, नामंजूर कर दिया, जिसके चलते उसे आज प्रयागराज लाया जाएगा। हालांकि किस रूट से उसे लाया जाएगा ये फिलहाल गोपनीय रखा गया। दरअसल उमेश पाल अपहरण केस में अतीक अहमद और उसका भाई अशरफ अहमद आरोपी हैं। कोर्ट की सुनवाई से लौट रहे उमेश पाल की हत्या हो चुकी, लेकिन उससे पहले हुई अपहरण कांड पर 28 मार्च को फैसला आना है। इसके लिए दोनों भाइयों को कोर्ट में पेश किया जाना है। बताया जा रहा है कि अतीक और अशरफ को हाई सिक्योरिटी ब्रेक में आइसोलेशन में रखा जाएगा। इन्हें सीसीटीवी कैमरे से लेस सेल में रखा जाएगा। दोनों बॉडी वन कैमरे से लैस रहेंगे। प्रयागराज jail कार्यालय और jail मुख्यालय पर 26 घंटे निगरानी होगी। अतीक का भाई अशरफ, जिस पर 52 केस दर्ज हैं, आज वो भी अपने भाई की तरह खौफ खा रहा है। उस पर बरेली जेल में बैठकर ही उमेश पाल की हत्या की साजिश रचने का आरोप है। बताया जाता है कि बरेली जेल में अशरफ से मिलने के बाद शूटरों का नाम और पूरा प्लान तय हुआ था। बरेली जेल में अशरफ बड़े ही ठाट बाट से रहा करता था। जी हां, अशरफ को विशेष सुविधा पहुंचाने के मामले में पुलिस ने पहले ही दो कर्मचारियों को गिरफ्तार किया। बताया गया था कि अशरफ अहमद को पीलीभीत के रहने वाले शरीफ की दुकान की चिकन बिरयानी बेहद पसंद थी। समय-समय पर डिमांड होने पर उसे आरिफ चिकन बिरयानी jail में पहुंचाता था। कई बार jail में अशरफ की डिमांड पर बिरयानी के अलावा खाने पीने का अन्य सामान भी पहुंचाया जाता था। इसका जब खुलासा हुआ तो पुलिस लोगों को गिरफ्तार करने लगी और कई ऐसे लोग जो इसमें शामिल थे उन्हें jail भेजा गया। jail में न मौत का डर न किसी का खौफ, लेकिन अब दोनों भाई पल पल डर के साय में जी रहे हैं। देखना है कि अब कल कोर्ट में क्या फैसला आता है। इस केस से जुड़ी तमाम अपडेट्स के लिए आप हमारे साथ बने रहें और देखते रहें India News. धन्यवाद।